Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ फ्रेंड्स अपना रियलिस्टिक वर्क। मैंने पोर्ट्रेट ड्रॉ किया है salvador dali का। सो यहाँ पे मैं फ्रेंड्स आपको कंप्लीट बताऊंगा भी कि किस तरीके से मैंने रियलिस्टिक पोर्ट्रेट ड्रॉ किया है और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या क्या कुछ टिप्स होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स रहते हैं, उसके बारे में बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, इस पोर्ट्रेट को ड्रॉ करने के लिए मैंने ग्रेफाइट पेंसिल और Charcoal Pencil दोनों का यूज़ किया ताकि मैं डार्क वैल्यू भी अच्छी तरीके से अचीव कर पाऊँ। जहाँ जहाँ पे डार्क वैल्यू है वहाँ पे मैं Charcoal Pencil यूज़ किया फ्रेंड्स, क्योंकि Charcoal Pencil से आप इजीली किसी भी एरिया को आसानी से जल्दी ड्रॉ कर सकते हैं, डार्क कर सकते हैं। और फ्रेंड्स ग्रेफाइट पेंसिल को मैं वहाँ पे यूज़ किया जहाँ पे लाइट शेडिंग है, जहाँ पे बारीक काम करना है, जहाँ पे आप देख सकते हैं आइज़ का यहाँ पे किस तरीके से वर्क हो रहा है। और फ्रेंड्स अगर आपको इसके आई का ट्यूटोरियल चाहिए तो मैं आई बटन पे लिंक दे दिया है, आप जाके वहाँ देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी लिंक है, आप वहाँ जाके भी इसका आई किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं आप वो वीडियो देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारा आई किस तरीके का लग रहा है। जो आई बॉल है मैंने उसे उतना ही डार्क किया है, तब जाके वो उतना ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है। सो फ्रेंड्स जब भी आप रियलिस्टिक वर्क करो तो ट्राई कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा डार्क बनाओ, ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल पकड़ने की कोशिश करो। और फ्रेंड्स realistic drawing पर मैं कंप्लीट एक सीरीज़ निकालने वाला हूँ जिसमें मैं फ्रेंड्स हेयर किस तरीके से बना सकते हैं रियलिस्टिक, आई किस तरीके से बना सकते हैं, नोज़, लिप्स और जो रिंकल्स होते हैं, चेहरे का जो टेक्सचर होता है, हम उसे किस तरीके से कंप्लीट रियलिस्टिक बना सकते हैं। फ्रेंड्स आपके लिए मैं कंप्लीट ट्यूटोरियल लाऊंगा एक एक करके, ताकि आप आसानी से सीख पाए और किसी भी पोर्ट्रेट में अगर आपको ज़्यादा डिटेल दिख रहा है तो आप उसे उतनी डिटेल से बना सके फ्रेंड्स। तो मैं इसका जल्दी ही सीरीज़ लेके आने वाला हूँ। और फ्रेंड बहुत सारा कमेंट आया है आउटलाइन बनाने के लिए, सो मैंने नोट कर लिया है सबका। सो मैं धीरे धीरे लेके आते रहूँगा। सो फ्रेंड्स वेट करना, काफ़ी अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स आने वाले हैं। आउटलाइन के नए नए ट्यूटोरियल्स आएंगे कि हम किस किस तरीके से और डिफरेंट वे में आउटलाइन बना सकते हैं। सो अभी आप देख रहे हैं फ्रेंड्स कि मैं किस तरीके से स्किन टोन बना रहा हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड थोड़ा रफ स्किन टोन है। और फ्रेंड्स रफ स्किन टोन को थोड़ा मैंने देने के लिए जो पेपर का टेक्सचर है मैंने उसे भी यूज़ किया है। बिल्कुल ज़्यादा ब्लेंड नहीं किया, हल्का सा रफ रखा है ताकि हमें जो रियलिस्टिक लुक रहता है, क्योंकि स्किन तो एकदम से स्मूथ नहीं रहता, हल्का सा रफ रहता है। सो मैंने वो देने के लिए जो पेपर का टेक्सचर है उसे यूज़ किया है। और इस drawing के लिए फ्रेंड मैं स्टेडलर पेंसिल यूज़ किया है और सॉफ्ट चारकोल यूज़ किया है कैमलिन का। सो आप देख सकते हैं किस तरीके का हमारा पोर्ट्रेट अभी लग रहा है। और फ्रेंड्स अगर आपको इसका ट्यूटोरियल चाहिए तो मैं कंप्लीट एक एक पार्ट का भी ट्यूटोरियल बना दूंगा, आप नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर देना बस, तो इसका ट्यूटोरियल पार्ट भी काफ़ी अच्छे तरीके से डिटेल वाला वर्क आपको मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स जहाँ जहाँ पे डार्क एरिया है मैं वहाँ पे डायरेक्ट Charcoal Pencil का यूज़ कर रहा हूँ। और आप देख सकते हैं हेयर के लिए भी मैं Charcoal Pencil का यूज़ कर रहा हूँ। और फ्रेंड्स इस drawing को बनाने में मुझे 8 से 9 घंटा लगा। और फ्रेंड्स मैं ये A3 size के पेपर पर ड्रॉ कर रहा हूँ, ब्रुस्टो ब्रांड का पेपर है। सो फ्रेंड जब भी आप ऐसा कोई drawing बनाते हैं रियलिस्टिक वर्क तो ट्राई कीजिए कि आप अच्छे क्वालिटी का पेपर यूज़ करें, अच्छे क्वालिटी का ब्रश यूज़ करें ब्लेंड के लिए, अच्छे क्वालिटी का पेंसिल यूज़ करें, ताकि उसका रिज़ल्ट आपको उतना ही अच्छा मिल सके जितना आप उस पर मेहनत कर रहे हो। और फ्रेंड्स अगर आप रियलिस्टिक वर्क बनाते हैं तो उसे प्रोटेक्ट करना काफ़ी ज़रूरी है फ्रेंड्स, तो उसमें फिक्सेटिव भी ज़रूर यूज़ करें। सो अभी तक फ्रेंड्स मैंने इस पोर्ट्रेट को बना के अभी तक इसमें फिक्सेटिव नहीं किया, तो आपको कंप्लीट बताऊंगा फ्रेंड्स कि हम फिक्सेटिव किस तरीके से परफेक्टली कर सकते हैं, किन बातों का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है जब हम फिक्सेटिव यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं कि हमारा पोर्ट्रेट किस तरीके का लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है। सो आप भी इस तरीके से बना सकते हैं फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें इस वीडियो को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। मैं इसी तरीके का डिफरेंट डिफरेंट ट्यूटोरियल वीडियो अपने चैनल पर लाते रहता हूँ और काफ़ी सारे ट्यूटोरियल वीडियो मेरे चैनल पर है, आप वो भी देख सकते हैं फ्रेंड। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।